चलिए जी, सबसे पहला जो हमारे पास कैरियर ऑप्शन अवेलेबल है वो है एंटरप्रेन्योरशिप का। अगर आपका सपना है और ऑब्वियस सी चीज़ है, अगर आप बीबीए एमबीए जैसे कोर्सेज कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड खुद का बिजनेस स्टार्ट करना, कुछ स्टार्टअप वगैरह स्टार्ट करना आपकी कहीं ना कहीं फ्यूचर प्लान का हिस्सा जरूर होने वाला है। तो क्यों ना बीबीए खत्म होते ही आप एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी अपनी स्टार्ट करें। दो तीन चीज़ें हैं मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं बीबीए एंटरप्रेन्योरशिप में अगर आप जाना चाहते हैं तो। देखिए, थोड़ा बहुत हमने जो इसमें कॉन्टेक्स्ट ऐड करा है वो आपको पहले समझा दूं। One can start their entrepreneurship journey just after completing their BBA. One of the biggest degrees for entrepreneurship and individual. जैसे ऑब्वियस ही चीज है कि इंडिया में अगर आप बिजनेस रिलेटेड नॉलेज एक्वायर या गेन करना चाहते हैं तो बीबीए एमबीए से बेटर कोई अदर ऑप्शंस आपको नहीं मिलेगा। एक चीज जो बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, सर बीबीए के बाद क्या वो चीज करें जिसके लिए हमें अपना बिजनेस हम स्टार्ट कर सकें या फर्दर नॉलेज हमें मिल सके। तो देखिए, ज़रूरी नहीं है कि बीबीए के बाद आपको एक्स्ट्रा कुछ और करने की ज़रूरत पड़े। अगर आपके पास राइट नॉलेज है, एक आइडिया है, टीम है, या फिर आप सेल्फ फंड कर सकते हैं खुद को, राइट, मतलब फंडिंग वगैरह या फिर आपको आ, जो मनी का प्रॉब्लम है वो अगर इतना आ, बड़ा नहीं है, अगर आप फंड वगैरह अरेंज कर सकते हैं और आइडिया है आपके पास, तो खुद का ही आप कुछ ना कुछ स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप उस पोजीशन में नहीं है जहां पर आपको आइडिया है, टीम है, मनी है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आ, किसी भी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ना जो कि आ, ये एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी पहले से स्टार्ट कर चुकी है, वहां पर आपको बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। चार से पाँच साल आप किसी भी कंपनीज में, प्राइवेट सेक्टर में या गवर्नमेंट सेक्टर में ज्वाइन कर कर आप वो नॉलेज को एक्वायर कर कर, फंड को इकट्ठा कर कर अपना खुद का एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं, राइट बच्चा। तो पहला था एंटरप्रेन्योरशिप या स्टार्टअप आप अपना स्टार्ट कर सकते हैं। पैसे की तो अनलिमिटेड है, अगर आप खुद का कुछ स्टार्ट करते हैं तो वहां पर कोई कैप है नहीं, अनलिमिटेड अर्निंग है। क्वालिफिकेशन बीबीए एमबीए, आप एमबीए फर्दर नॉलेज के लिए और ज्यादा प्रैक्टिकल एक्सपोजर के लिए आप एमबीए कोर्स भी कर सकते हैं बीबीए के बाद। Is that make sense? Clear हो पा रहा है बच्चा? चलिए, second one is business consultant. अगर आप ऐसे बच्चे हैं जिनकी बिजनेस की बहुत अच्छी समझ है और पकड़ है, तो क्यों ना आप अपनी एक्सपर्ट जो नॉलेज है, एक्सपर्ट जो रिकमेंडेशन है, सजेशन है, वो और लोगों के साथ, क्लाइंट्स के साथ, कंपनीज के साथ क्यों ना आप शेयर करें। तो आप एज अ बिजनेस कंसल्टेंट भी वर्क कर सकते हो, जो कि इंडिविजुअल्स और कंपनीज की मदद करता है उनके बिजनेस को फर्दर एक्सपेंड करने में और ग्रो करने में। अर्निंग की बात करें तो 10 से 20 लाख रुपए पर एनम तक आप अर्न कर सकते हो। फर्दर क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप बीबीए के बाद एमबीए फाइनेंस जैसी क्वालिफिकेशन लेकर भी बिजनेस कंसल्टेंसी लाइन में आप अपना कैरियर बना सकते हैं। Is that make sense? चलिए, third one is product manager. किसी भी कंपनी में सबसे ज्यादा अहम जो भूमिका होती है वो प्रोडक्ट मैनेजर की होती है, क्योंकि वो रिस्पॉन्सिबल होता है कंपनी का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, सबसे इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट बनाना है, राइट। तो प्रोडक्ट बनाने में जितने भी स्टेजेस होती है, जितना भी हार्डवर्क होता है, बजटिंग वगैरह होता है, सब कुछ मैनेज करता है प्रोडक्ट मैनेजर। एवरेज सैलरी 10 से 20 लाख रुपए पर एनम, एमबीए मार्केटिंग या फिर एमबीए ऑपरेशंस कर कर या फिर एमबीए में कोई अदर स्पेशलाइजेशन से कर कर भी आप एज अ प्रोडक्ट मैनेजर बन सकते हैं। सीटीओ, चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर हमारे नेक्स्ट कैरियर ऑप्शन है जिसके लिए आप जा सकते हैं बीबीए के बाद। ये रिस्पॉन्सिबल होता है आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट होते हैं कंपनी में, ऑर्गेनाइजेशन में, कुछ अपडेट करना है, कुछ नया टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन वगैरह करना है, तो सब कुछ CTO, chief technology officer, IT department इन्हीं के अंडर में वर्क करता है, राइट बच्चा। 10 से 20 लाख रुपए पर एनम, एमबीए आईटी यहाँ पर डिजायर्ड क्वालिफिकेशन होती है बीबीए के बाद। अगर आपने बीबीए भी आईटी से करा है तो वो एक एडेड एडवांटेज आपको मिलता है, ठीक है। चलिए, fifth one is risk manager, financial risk manager. नाम से पता लग रहा है आपको, फाइनेंस रिलेटेड जितने भी बड़े डिसीजन होते हैं उनको जांच परख करनी, मॉनिटर करना और मेक श्योर करना हर इन्वेस्टमेंट डिसीजन को आरओआई हम मेजर करें और बेस्ट जगह इन्वेस्ट करें। प्लस जो रिस्क आती है बिजनेस में उसको पहले से ही सीन करना, मॉनिटर करना और उसको प्रिवेंट करना, ये सब काम होता है फाइनेंशियल रिस्क मैनेजर का। 10 से 20 लाख रुपए पर एनम यहाँ पर भी आप अर्न कर सकते हो। क्वालिफिकेशन आप एमबीए कर सकते हैं या फिर डेडिकेटेड एक कोर्स होता है जो आप बीबीए के बाद कर सकते हैं, फाइनेंशियल रिस्क मैनेजमेंट एफआरएम। मेरा डेडिकेटेड वीडियो है एफआरएम बाय sunil adhikari डालेंगे तो आपको वहां पर एक वीडियो मिल जाएगा। चलिए, six one is digital marketer. आप डिजिटल मार्केटर बन सकते हैं। डिजिटल मार्केटिंग का कोई भी शॉर्ट टर्म कोर्सेज कर कर आप आ, ऐसी कंपनीज का हिस्सा बन सकते हैं या फिर अपने बेसिस पर ही लोगों के आ, या कंपनीज के प्रोडक्ट को ऑनलाइन प्रमोट कर सकते हैं Social Media Handles का इस्तेमाल कर कर। एवरेज सैलरी 6 से 10 लाख रुपए पर एनम, क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड। आप एमबीए कर सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग में या फिर कोई शॉर्ट टर्म या फिर मास्टर्स इन डिजिटल मार्केटिंग जैसे कोर्सेज आप कर सकते हैं। Seventh one is investment banker. अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में अपना कैरियर बनाना है, इन्वेस्टमेंट फाइनेंस में आपकी अच्छी पकड़ है, तो you can become a investment banker. Main काम क्या होता है, इन्वेस्टमेंट रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट होते हैं कंपनी के उसको मैनेज करता है, उसको एडवाइस करता है। एवरेज सैलरी 10 से 20 लाख रुपए पर एनम। अगर क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो सीएफए है, एमबीए है, एफआरएम के बाद ये पोजीशंस देखा गया है कि आपको मिल जाती है। Next one is marketing manager. जितने भी मार्केटिंग कैंपेन होती है, प्रोडक्ट हमने बना लिया, प्रोडक्ट मैनेजर का बहुत अहम भूमिका है, लेकिन वो प्रोडक्ट सक्सेसफुली कस्टमर्स तक भी पहुंचना चाहिए। तो जितना भी प्रोडक्ट को मार्केट करना है, प्रमोट करना है, सारा काम मार्केटिंग मैनेजर देखता है। आठ से दस लाख रुपए per annum qualification MBA marketing आप एक्सटेंड मतलब बीबीए के बाद एमबीए मार्केटिंग कर सकते हैं और ज़्यादा अच्छी प्रोफाइल के लिए और अच्छी सैलरी के लिए अपनी मार्केटिंग प्रोफाइल में। एचआर स्पेशलिस्ट की बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन होती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, जो कि रिक्रूटमेंट सपोर्ट और ट्रेन करती है एम्प्लॉयज को। आठ से दस लाख रुपए पर एनम और एमबीए एचआर यहाँ पर डिजायर्ड क्वालिफिकेशन हमारी रहती है। अच्छा, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर एमबीए के बाद हम गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो कौन सी वो प्रीफर्ड जॉब होनी चाहिए जिसकी हमें तैयारी करनी चाहिए। देखिए, अगर आप सिविल सर्वेंट बनना चाहते हैं तो और कुछ सर्च करने की या सोचने की जरूरत नहीं पड़ती है, आप सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हैं। आ, आगे अगर मैं बात करूं तो रेलवे के लिए एनटीपीसी, सेबी ग्रेड ए की हमारी रिक्रूटमेंट निकलता है, आरबीआई ग्रेड बी का हमारा रिक्रूटमेंट निकलता है, राइट, आईबीपीएस पीओ का हमारा रिक्रूटमेंट निकलता है, एसएससी सीजीएल और एलआईसी एएओ। तो ये डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की यहाँ पर वैकेंसी निकलती है जिसके लिए एक बीबीए ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। तो अगर आपको सिविल सर्विसेज में जाना है, बैंक में जाना है, एसएससी में जाना है, आपको पहले डिसाइड करना पड़ेगा कि इनमें से किस सेक्टर में आपको करियर बनाना है, क्योंकि दूर से भले ही सिलेबस ऑलमोस्ट सिमिलर लगते हैं लेकिन आपको डिफरेंस मिलता है। तो पहले आप क्लियर कर लीजिए आप किस सेक्टर में जाना है, उससे रिलेटेड यहाँ पर आपको उन एग्जामिनेशन की डेडिकेटेड कोचिंग के थ्रू तैयारी करनी है। कम से कम छः से नौ महीने की यहाँ पर प्रिपरेशन रिक्वायर्ड होती है इन एग्जामिनेशंस की तैयारी करने के लिए। आ, तो ये थी डिफरेंट डिफरेंट government jobs जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट बच्चा। तो ये दस ऑप्शंस आज हमने देखे जो आप bba course के बाद चूज कर सकते हैं अगर आपको फर्दर स्टडी करनी है या फिर आपको स्टडी नहीं भी करनी, गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी करनी है। ऐसे ही वीडियोस हफ्ते में तीन बार, ज़्यादा मैं बोर नहीं करता आपको। आ, रात को आठ बजे मिलते हैं ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को, तो देखना मत भूलिएगा। हर वीडियो में बहुत कुछ आप नया सीखेंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। अगर आप ऐसे बच्चे हैं जो Instagram यूज़ करते हैं, वहाँ पर हमारी प्रोफाइल है, वहाँ पर हमारा चैनल है, चेकआउट ज़रूर करिएगा। वहाँ पर हम शॉर्ट वीडियोस के थ्रू आपको एजुकेट और करियर गाइडेंस प्रोवाइड कराते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till that take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.